ओम श्री परमात्मने नमः। तो आज का प्रश्न है, निर्विकल्प समाधि क्या है? असल में समाधि की कई अवस्थाएं होती हैं। yog sadhna का अंतिम अंग है समाधि, अंतिम अवस्था है समाधि। सविचार, निर्विचार, सवितर्क, निर्वितर्क समाधि। संस्कार दोष होने के कारण सबीज समाधि है। चित्त का निज स्वरूप शून्य हो जाना समाधि है। ध्येय मात्र की प्रतीति समाधि है। जो बोध मात्र परमात्मा है उसके साथ चित्त का समत्व स्थायित्व ले लेना समाधि है। विचार, वितर्क, आनंद, अस्मिता, असंप्रज्ञात समाधि। जब विचारों का आना जाना बंद हो जाए, परमात्मा से संबंधित तर्क वितर्क शांत हो जाए, आनंद के भाव शांत हो जाए, चित्त जो प्रकृति से संबंधित चिंतन करता है उसका शांत हो जाना असंप्रज्ञात योग है। चित्त से ये पांच चीजों का शांत हो जाना असंप्रज्ञात योग है। और असंप्रज्ञात योग में निरंतर लीन रहने पर निर्विकल्प समाधि की अवस्था आती है। मन पर निरंतर विचारों का पहरा चलता रहता है। मन पर निरंतर विचारों की तरंगें लहरें आती हैं जाती हैं। जैसे सागर में लहरें आती जाती हैं, वैसे मन पर विचारों का चिंतन आता है जाता है, उनका शांत हो जाए। भावनाओं का उदय होना अस्त हो जाना, भावनाओं का आना जाना शांत हो जाना, और किसी भी प्रकार का कोई चिंतन नहीं, कोई तरंग नहीं, कोई संकल्प विकल्प नहीं। चित्त का निज स्वरूप शून्य हो जाना, चित्त का निज स्वरूप शून्य हो जाना निर्विकल्प समाधि है।
अंतिम अवस्था है निर्विकल्प समाधि, जहां मन बुद्धि चित्त अहंकार से सत रज तम तीनों गुण अपने मूल कारण में विलय हो गए। चित्त का निरोध अनुरोध चित्त का विलय हो गया। उस अव्यक्त की अवस्था में, उस अद्वैत अवस्था में, उस निर्विकार निराकार शून्य दशा में वृत्ति का प्रवाहित हो जाना निर्विकल्प समाधि है। तो निर्विकल्प समाधि प्राण की मौन अवस्था है, अद्वैत अवस्था है। श्रावक और श्रवण, दृष्टा और दृश्य, मात्र दृष्टा रह जाए, दृश्य खो जाए, ये जगत खो जाए, शेष बोध मात्र दृष्टा रह जाए। प्रकृति के सारे आयाम शांत हो जाएं। निर्विकल्प समाधि में योगी पूर्ण परम शांति, परम आनंद, परम मुक्ति को अनुभव करता है। प्राण की परम मुक्त चैतन्य अवस्था है निर्विकल्प समाधि। यूं तो योग की विभिन्न अवस्थाएं हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। चित्त के अंतराल में जो संस्कार इकट्ठे हैं, भावनाएं, वो ध्यान में धीरे धीरे खत्म होते चले जाते हैं। वृत्तियां का उद्गम है प्रकृति और विलय होना है पुरुष। प्रकृति से उत्पन्न होने वाली वृत्तियां विलय होती चली जाती हैं अपने कारण में। जब समस्त वृत्तियां दैवी, आसुरी, क्लिष्ट अक्लिष्ट, नेगेटिव पॉजिटिव, अपने मूल उद्गम अद्वैत में विलय हो जाती हैं। द्वैत से संबंधित विचार, भावनाएं, चिंतन, तरंगें जब अद्वैत में विलय हो जाती हैं, तब जो घटता है वो है nirvikalp samadhi, प्राण की पूर्ण चैतन्य अवस्था। इस अवस्था में पहुंचे हुए योगी निर्वाण और संस्कार क्षय, परम मुक्त है। समस्त मन की वृत्तियों के पार चले गए वो। जब हम शब्द प्रयोग करते हैं दृष्टा, साक्षी, अद्वैत, मोक्ष, दो पर विजय पाने वाला द्विज, निराकार, अद्वैत, वो उसी निर्विकल्प समाधि की अंतिम अवस्था के लिए प्रयोग होने वाले शब्द हैं। द्विज, दो पर विजय पाने वाला, दैवी आसुरी, माया योग माया। तो चित्त की अकर्ता अवस्था निर्विकल्प समाधि है। चित्त कर्म करता है प्रकृति तक, प्रकृति के 3 डायमेंशन में सात्विकी, राजसी, तामसी। जब तीनों प्रकार के चिंतन, तीनों प्रकार की वृत्तियां शांत हो गई तो जो बचा वो शून्य, वो है निर्विकल्प समाधि। चेतना की प्रखर अवस्था, विराम चित्त, प्रशांत चित्त, और इस अवस्था में परमात्मा समाया है, परम शांति समाई है। जितात्मना प्रशांतस्य परमात्मा समाहिता। तो इस अवस्था में पहुंचे हुए योगी संसार सागर से तर जाते हैं। मन स्तर पर जो संसार है, जो माया है, उससे मुक्त हो जाते हैं। इच्छाओं से, वासनाओं से, मोह से, आसक्ति से, जड़ भाव से, जो भावबोध शून्यता, भावबोधहीनता और भावबोध की जड़ता। जड़ में भाव है तो भावबोध जड़ता, और किसी चीज़ में कोई भाव नहीं तो भावबोध शून्यता, और शून्य भी नहीं, बस बोध मात्र परम शांति है। निर्विकल्प समाधि में तो कहते हैं भावबोधहीनता। रामकृष्ण परमहंस ने विवेकानंद को रोका था इस अवस्था में जाने से। 95 नहीं 98 सीढ़ियां वो चढ़ गए थे। बस अंतिम अवस्था थी पूर्ण मुक्ति में जाने की, निर्विकल्प समाधि। और उस अवस्था में जाने से उनको रोका उन्होंने, कहा धर्म का प्रचार करो। तो शब्द है निर्विकल्प, संकल्प विकल्प का अभाव है निर्विकल्प। और सम आदि, समभाव की सिद्धि, समत्व की सिद्धि, उस अद्वैत अवस्था का जाना, मन बुद्धि चित्त अहंकार का निष्क्रिय हो जाना, प्रकृति के गुणों का सर्वथा अभाव, उस अद्वैत में स्थायित्व पा लेना ही समाधि है।
समत्व की सिद्धि। आदि अनादि परमात्मा है, उस परमात्मा में समत्व की प्राप्ति है निर्विकल्प समाधि। उसी को भगवान कृष्ण ने कह दिया स्थित प्रज्ञ। बार बार गीता में कि अर्जुन तू स्थित प्रज्ञ बन, जप कर, ध्यान कर, निष्काम कर्म योग कर और निरंतर ध्यान योग के द्वारा, भक्ति योग के द्वारा स्थित प्रज्ञ बन। स्थित माने ठहर जाना, प्रज्ञा माने बुद्धि। जब बुद्धि उस सम में, उस समत्व में स्थिर हो गई, समता में, समभाव में, दृष्टा साक्षी भाव में, तो उसे कहते हैं निर्विकल्प समाधि। अब ये आती कैसे है ये अवस्था? मंत्र तप औषधि समाधि सिद्धिया। वो मंत्र का मानसिक निरंतर जाप करना है, मन क्रम वचन से एक परमात्मा की भक्ति करना है, मन सहित इंद्रियों को संसार विषयों से हटा के निरंतर परमात्मा के चिंतन में लगाना है। मंत्र तप औषधि, भक्ति रूपी औषधि, भक्ति करनी है, समाधि सिद्धिया, इससे समाधि की सिद्धि हो जाती है। समाधि की भावना आ जाने से चित्त प्रशांत प्रवाहित हो जाता है, आकाशवत हो जाता है। तो जीव जहाँ परम विश्राम पाता है, परम शांति पाता है, परम मुक्ति, जहाँ राग द्वेष नहीं, इच्छा वासना नहीं, जहाँ सिर्फ शांति है, अद्वैत अवस्था, वह है परम शांति समाधि है। तो करना क्या है? अभ्यास वैराग्य व्रति तन निरोधा। अभ्यास करना है निरंतर, जल्दीबाजी नहीं, बस अभ्यास में लगे रहना है। 10 साल, 15 साल, 20 साल जो निरंतर जप और ध्यान का अभ्यास करता है वो इस अवस्था को प्राप्त हो जाता है। जिनका अभ्यास और वैराग्य प्रखर है, तीव्र है, तीव्र संवेगा, जिनकी साधना में गति है, वो बहुत जल्दी समाधि की सिद्धि कर लेते हैं। और ये समाधि की सिद्धि से मनुष्य अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, अभिनिवेश समस्त क्लेशों से मुक्त होकर के परम आनंद प्राप्त करता है, परम मुक्ति, परमानंद, परम मुक्ति की परम अवस्था है निर्विकल्प समाधि। इस अवस्था में पहुंचे हुए योगी संसार सागर से तर जाते हैं, उनकी निवृत्ति हो जाती है, वो निर्वाण को उपलब्ध हो जाते हैं, केवल परम पद को। उसी को कहते हैं धर्म मेघ समाधि। तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थान, दृष्टा आत्मा अपने ही शाश्वत स्वरूप में स्थित हो गया।
अभ्यास और वैराग्य की प्रक्रिया को अपनाना है, अभ्यास करना है निरंतर ध्यान का, जप का, वैराग्य के साथ अल्प आहार लेना है, एकांतवास का सेवन करना है, साधना के अंग प्रत्यंगों का भली भांति पालन करना है और एक अध्यात्म की प्रक्रिया से, योग साधना की प्रक्रिया से होते हुए अंतिम डायमेंशन निर्विकल्प समाधि में योगी पहुंच जाता है। और जहां पहुंचने के बाद कोई इच्छा नहीं, कोई वासना नहीं, कोई संकल्प विकल्प नहीं, पूर्ण रूप से वह निवृत्त हो जाता है। और उस अद्वैत अवस्था में पहुंचने के बाद द्वैत खत्म। जहाँ विचार हैं, जहाँ भावना है, वहाँ द्वैत है। जहाँ शब्द हैं, जहाँ इच्छा है, वासना है, वहाँ द्वैत है। जहाँ तरंगे हैं, जहाँ मन है, माया है, वहाँ द्वैत है। निर्विचार, निराकार, परम शून्य की सहज अवस्था है अद्वैत निर्विकल्प समाधि। आप्त पुरुषों ने इस अवस्था को विभिन्न शब्द दिए। निर्विकल्प समाधि में मन होता ही नहीं, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार जैसे है ही नहीं। इनका निष्क्रिय हो जाना, निष्प्रभावी हो जाना, प्रभावहीन हो जाना ही निर्विकल्प समाधि है। जहाँ निर्विकल्प समाधि घटती है वहाँ कोई विचार नहीं, कोई वितर्क नहीं, कोई चिंतन नहीं, कोई तरंग नहीं। एक रस अवस्था, सदा एक रस, निर्विकारी, निर्विकार अवस्था, एक रस अवस्था, अद्वैत अवस्था ही निर्विकल्प समाधि है। इस अवस्था को प्राप्त योगी संसार सागर से तर जाते हैं, वो मुक्त हो जाते हैं। अब इस अवस्था की प्राप्ति कैसे हो, तो इसके लिए जप और ध्यान है। हमारे पास दो ही श्वास हैं, एक जो श्वास हम लेते हैं, एक जो छोड़ते हैं, दोनों पर संयम करना है। दोनों श्वासों को श्वास प्रश्वास कहते हैं। हम ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, O2 लेना, CO2 छोड़ना, श्वास प्रश्वास, ऑक्सीसप्शन ऑन ऑक्सीसप्शन। तो दोनों के में हम निरंतर जब ध्यान करते हैं, श्वासों पर ध्यान लगाते हैं, श्वास आ रही है, श्वास जा रही है, धीरे धीरे मन विलय होने लगता है, मन की वृत्तियां विलय होने लगती हैं, मन की भावना, संकल्प विकल्प विलय होते जाते हैं, विलय होते जाते हैं, अंत में मन ही विलय हो जाता है। मन की पूर्ण विलय अवस्था निर्विकल्प समाधि है। अभ्यास करना है मंत्र तप औषधि समाधि सिद्ध्या, ओम का मानसिक जाप करना है श्वास प्रश्वास में, और निरंतर अभ्यास से समाधि की सिद्धि हो जाती है। ओम श्री परमात्मने नमः।